कर्म कितने प्रकार के होते हैं? श्रीमद् bhagwat geeta के अंदर कर्मों की चर्चा की गई है कि कर्म इंसान को महान बनाते हैं। कर्म होते कितने प्रकार के हैं, क्या होता है कर्म, क्या होता है विक्रम और क्या होता है अकर्म, आज के इस वीडियो में जान लेते हैं। हेलो नमस्कार, मैं Psycho Guru Rajendra Jodhpuria आज के इस अद्भुत साइकोथेरेपी और गीता थेरेपी के वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। कर्म के तीन प्रकार बताए गए हैं श्रीमद् bhagwat geeta के अनुसार। सबसे पहला सबसे पहला है विक्रम। जो कर्म किसी लालसा के वश में किए जाते हैं, किसी लोभ के वश में होकर के किए जाते हैं, उसे विक्रम कहा जाता है। इसके अंदर इंसान भोक्ता भाव से युक्त होकर के कर्म करता है। इसमें वो हमेशा परेशानी से घिरा रहता है। वो किसी लोभ लालच या किसी किसी भी आसक्ति से जुड़ा हुआ कर्म करता है, उसे विक्रम कहा जाता है। उसके बाद आता है कर्म। कर्म क्या है? जब इंसान का शरीर कहीं और होता है, मन कहीं और होता है, अलग-अलग होते हैं दोनों, ना शरीर का पता ना मन का पता। ऐसे बहुत सारे इंसान आपको मिल जाएंगे जो घर में होते हैं तब ऑफिस की बात कर रहे होते हैं, जब ऑफिस में होते हैं घर में घुसे रहते हैं, घर में होते हैं कहीं बाहर बिजनेस में घूम रहे होते हैं, बिजनेस में घर ले आते हैं। मतलब जिस समय पर जो कर्म करना चाहिए वो ना करके शरीर से कुछ अलग करते हैं, मन से कुछ अलग करते हैं, वो होता है कर्म। उसके बाद आता है अकर्म। अकर्म होता है जिसमें शरीर और मन एक साथ, जिसमें कर्म और फल एक साथ होते हैं, जो किसी भी कर्म बंधन के तहत नहीं आता, सिर्फ आज़ादी पूर्वक जो कर्म होता है वो अकर्म होता है, और जो अकर्म ही वास्तव में चमत्कार करता है। किस प्रकार हम विक्रम को पहचान सकते हैं, किस प्रकार हम कर्म से छुटकारा पा सकते हैं और किस प्रकार हम अकर्म में स्थापित हो सकते हैं, ये पूरी की पूरी मनोविज्ञान साइकोलॉजी हम समझते हैं श्रीमद् bhagwat geeta के अंदर। तो अकर्म में रहने से ही इंसान खुशी में रह सकता है, शांति में रह सकता है कि जो कर्म भोक्ता भाव में रहता है, कर्म में रहता है, विक्रम में रहता है, वो हमेशा मानसिक व्याधियों से घिरे रहते हैं। वो ज़्यादातर मानसिक परेशानियों में Depression के शिकार मिलेंगे, एंजाइटी, फोबिया, डर के, चिंता के शिकार मिलेंगे, या किसी भी प्रकार के ओसीडी या वहम के शिकार मिलेंगे। और जो इंसान विक्रम में होते हैं वो आनंदित मिलेंगे, जिनके जीवन में उत्साह ही होगा, एक उमंग होगी, लहर होगी। तो अकर्म में स्थापित होने के लिए दो दिवसीय गीता थेरेपी के वर्कशॉप में आप सब सादर आमंत्रित है। और अधिक जानने के लिए आप वीडियोस देखते रहिए। आप इन वीडियोस के लिए समय निकालते हैं, इसके लिए मैं Psycho Guru आपका तहे दिल से आभारी हूँ।
अर्जुन के जीवन रथ सी जिंदगी हमारी है, कहीं अवसाद तो किसी का मन भारी है। Krishna सा साक्षात सारथी खोजना होगा आज, गौर करना महाभारत हर युग में जारी है, बिल्कुल आज भी जारी है। लेकिन सारथी हो जीवन में तो कल्याण हो सकता है, लेकिन सारथी कौन होगा, कैसा हो, किसे बनाए सारथी, आधुनिक समय की मांग क्या है? मानसिक उलझनों, परेशानियों, आपसी मतभेद, वैवाहिक परेशानी, व्यापारिक उलझनों, तनाव, चिंता, डर, फोबिया, उदासी, अपराध बोध, ओसीडी, Depression, आत्महत्या वाले विचार और आधुनिक जीवन की तमाम परेशानियों से निपटने का मार्ग है गीता थेरेपी। कैसे Krishna ने अर्जुन की सभी उलझनों का समाधान गीता से किया और कैसे Krishna की बातों को हम अपने जीवन में लागू करें, इसका भी मार्ग है गीता थेरेपी। आप गीता के माध्यम से मानसिक उलझनों का इलाज करना चाहते हैं, काउंसलर बनना चाहते हैं, या खुद का मानसिक संतुलन बनाना चाहते हैं, तो हमारी 2 दिवसीय गीता थेरेपी की कार्यशाला में आइए। धन्यवाद।